बिग बॉस ने भले ही अपने टॉप फाइव अपने हिसाब से चूज कर लिए हों, लेकिन बिग बॉस की ट्रॉफी तो इस बार खुद बिग बॉस को ही जानी चाहिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ा गेम तो खुद बिग बॉस ने खेला है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो जब बिग बॉस को पता था कि लवकेश को वो ऑडियंस वोट से बाहर नहीं कर सकते, तो उन्होंने घर वालों के वोट से लवकेश को बाहर कर दिया। यहाँ लवकेश इकलौते नहीं हैं जिनके साथ ये नाइंसाफी हुई है दोस्तों। यहाँ पे और भी इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनके फैंडम्स का यूज किया गया, उन्हें अंत तक शो में रखा गया ताकि वो बज़ बना रहे, ताकि ऑडियंस एंगेज रहे। और जैसे ही बारी आई टॉप फाइव में जाने की, वैसे ही बिग बॉस ने अलग-अलग साजिशें करके उन्हें घर से बेघर कर दिया। पहले शिवानी, विशाल, उसके बाद लवकेश, अरमान। देखा जाए तो इन चार लोगों को लोग टॉप फोर में देख रहे थे और फिफ्थ पोजीशन के लिए सना और रणवीर के बीच में मुकाबला होता। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बिग बॉस ने पूरी गेम उल्टी घुमा दी। जिनको हम लास्ट में देख रहे थे उनको तो वो टॉप टू तक मेरे ख्याल से लेकर आ गए हैं, लेकिन जिनको कहीं कोई देख ही नहीं रहा था उनको बिग बॉस ने टॉप फाइव की पोजीशन में बिठा दिया है। हो सकता है उनमें से कोई जीत भी जाए, लेकिन उन इन्फ्लुएंसर्स का क्या जिनकी ऑडियंस को यूज किया गया। अरमान मलिक का फैंडम भी यूज हुआ है दोस्तों। अरमान मलिक का फैंडम हो चाहे उनके हेटर्स हो, यूज दोनों का ही हुआ है। क्योंकि अगर क्रिटिसाइज आप अरमान को कर रहे हैं तो बात तो बिग बॉस की ही हो रही थी ना, तो यहाँ पे हेटर्स का भी यूज हुआ है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे दोस्तों vishal pandey के फैंडम का यूज हुआ है। vishal pandey के साथ वॉयलेंस तक हुई, लेकिन उस चीज को बिल्कुल रफा दफा कर दिया गया। शिवानी की ऑडियंस जो कि मास लेवल पर जुड़ रही थी, जो कि शिवानी से रिलेट करती थी, शिवानी की बोली भाषा जैसे लोग, शिवानी जैसे सिंपल गांव के लोग जो शिवानी से जुड़ रहे थे, उन लोगों की उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया। सिर्फ शिवानी नहीं, यहाँ बहुत सारे लोग हारे हैं। यहाँ पे लवकेश कटारिया जो इतना बड़ा फैंडम लेकर आए थे बिग बॉस के लिए कि भाई सबका फैंडम फीका पड़ जाए एक बारी के लिए, और सबके वोट्स कुछ भी नहीं थे लवकेश के वोट्स के आगे। तो बिग बॉस को लगा कि भाई अगर इसको बीच में निकाल दिया तो मेरा ही नुकसान है, तो अंत तक उन्हें बनाए रखा। और फिर जैसे ही वो टॉप फाइव में जाते, जस्ट वो बोलते ना एक कदम की दूरी पर वो थे टॉप फाइव से, और उसी वक्त उनका पत्ता काट दिया बिग बॉस के घर से। तो देखा जाए तो इन्फ्लुएंसर्स और उनके ऑडियंस दोनों के दोनों यूज हुए हैं दोस्तों। तो क्या कोई इन्फ्लुएंसर अब आना चाहेगा बिग बॉस के घर में? कमेंट सेक्शन में बताइए जरूर अपनी राय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।